Hello everyone, today I am going to discuss about the reproductive health. क्योंकि पिछले लेक्चर में हम लोगों ने ह्यूमन रिप्रोडक्शन को कम्प्लीटली पढ़ लिया था, आप लोग प्लीज़ उसको अच्छे से देखिएगा। प्लांट रिप्रोडक्शन भी, और ये पूरा रिप्रोडक्शन यूनिट का सबसे आखिरी चैप्टर है और ये लास्ट लेक्चर भी होगा क्योंकि One Shot Lecture पढ़ रहे हैं और छोटा सा चैप्टर है तो जल्दी से ख़त्म भी हो जाएगा। मे बी मेरी आवाज़ शायद थोड़ा धीरे सुनाई दे रही हो आप लोगों को क्योंकि मैं थोड़ा धीरे बोल भी रही हूँ। Actually it is late night, it is about 2 A M. I was trying to sleep for a long time but couldn't sleep, so thought to shoot video at least. Uh, इससे थोड़ा सा जो है चैप्टर भी कंप्लीट हो जाएगा और मे बी मुझे नींद भी आ जाए। तो चैप्टर को शुरू करते हैं, that is the reproductive health. Reproductive health, देखिए हेल्थ का मतलब क्या होता है? Reproductive health का मतलब है total wellbeing in all aspect. ठीक है, मतलब हर तरीके से फिट होना चाहिए कोई भी इंसान जिसकी Reproductive Health अच्छी होनी चाहिए, उसको physically, mentally, socially, behaviourally, emotionally हर तरीके से फिट होना चाहिए। ओके, we can say कि जैसे फिजिकली का मतलब क्या है, उसके जित-, जो फिजिकल पार्ट्स हैं लाइक रिप्रोडक्टिव पार्ट्स, वो फिट होने चाहिए। वो रिप्रोडक्शन के लिए क्या होने चाहिए, वी कैन से कि वहाँ पे कोई किसी टाइप की एबनॉर्मेलिटी नहीं होनी चाहिए। ओके, मेंटली, सोशली, सोशली का मतलब ये हुआ कि ढेर सारे सोशल स्टिग्मा होते हैं रिप्रोडक्शन को लेके, सेक्स को लेके, वो सारी चीज़ें, वो सारे इश्यूज़ नहीं होने चाहिए। जैसे मेंटल, अ, सोशली का मतलब ये हुआ कि <clears throat> किसी को किसी तरीके की बीमारी है, STD है, Sexually transmitted disease है, तो उससे बात ही करना बंद कर दो, ऐसा नहीं होना चाहिए ना भाई। ठीक है, उसको Sexually transmitted disease, disease है तो, अ, वो जो है, अ, सेक्सुअली ट्रांसमिट करेगा, तो बात करने में क्या दिक्कत है। तो ये सारी चीज़ें, मतलब जितनी भी चीज़ें आपके दिमाग में, मेंटली फिट होना चाहिए। मेंटली भी मतलब, अ, मेंटली बिहेवियरली का मतलब ये है कि कुछ लोग ऐसे होते हैं कि हर किसी को, किसी को भी देखने के बाद कु-, कुछ भी सोचना है ना, ये सारे इश्यूज आते हैं। तो ये सारी चीज़ें, ये सारी दिक्कतें नहीं होनी चाहिए। तो Reproductive Health का मतलब ये है <clears throat> total wellbeing in all aspect of physical, ठीक है, सोशल, Mental, physical, social, mental, behavioural, ठीक है, इमोशनल। देखिए इमोशनल चेंजेस भी बहुत सारे आते हैं जो एडोलिसेंस होता है। एडोलिसेंस के दौरान ढेर सारे चेंजेस आते हैं बॉडी में। तो जैसे किसी कोई मेल है, उसकी बॉडी में ढेर सारे चेंजेस, उसकी उसकी जो वॉइस है वो क्या होने लगती है, हैवी होने लगती है, ठीक है, लो पिच्ड वॉइस। उसमें ढेर उसके हम कह सकते हैं कि जो जेनाइटल पार्ट हैं उसमें चेंजेस आने लगते हैं, तो वो काफ़ी इमोशनल हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें जो है ना Reproductive Health के अंदर, ये अंतर्गत ये सारी चीज़ें क्या होनी चाहिए, आपकी फिट होनी चाहिए, ठीक है। तो Reproductive Health का मतलब है physical, social, mental, behavioural, emotional, सब आस्पेक्ट में कोई इशू नहीं होना चाहिए। अब देखिए यहाँ पे हम लोगों को पढ़ना क्या क्या है, पहले मैं यही आपको बता दे रही हूँ। सबसे पहली चीज़ तो हमें ये पढ़नी है आ, जो है आ, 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 क्या कहते हैं, Population Explosion, ठीक है ना, Population Explosion, जो जो पढ़ना है मैं वो बता दे रही हूँ। दूसरा हम लोगों को ये पढ़ना है कि जो Contraceptive Methods हैं, Contraceptive Methods बर्थ को कंट्रोल करने के लिए या अनवांटेड प्रेगनेंसी को रोकने के लिए Contraceptive Methods, उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। थर्ड है medical termination of pregnancy. Fourth है आपका infertility, infertility and A R T. A R T का मतलब होता है Assisted Reproductive Technology. और पांचवा है STDs. STDs का मतलब Sexually transmitted disease के बारे में पढ़ेंगे। तो हम ये सारी चीज़ें पढ़ने की कोशिश करते हैं और जल्दी से ख़त्म भी हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें हम लोग सबसे पहले देखेंगे Reproductive Health में। तो मैं थोड़ा सा लेजीनेस महसूस कर रही हूँ, लेकिन ठीक है, मैं कोशिश कर रही हूँ कि मैं एक्टिव रहूँ। चलिए देखिए, सबसे पहली चीज़ है, इंडिया जो है ना वर्ल्ड की पहली ऐसी कंट्री है, ठीक है, जिन्होंने फैमिली प्लानिंग शुरू की थी। 1951 में इसने Family planning programs शुरू किया। Family planning programme, यहाँ पे सारे इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स मैं डिस्कस कर रही हूँ। Family planning programme, अभी हम लोग देखेंगे Family planning programme में क्या-क्या आता है, ठीक है। 1951 में शुरू हुआ था ये Family planning programme. इसके बाद देखिए, ये आज भी ये, ये प्रोग्राम चल रहा है, लेकिन आज इसका दूसरा नाम है RCH. RCH का मतलब ये होता है रिप्रोडक्टिव And child reproductive and child care या चाइल्ड केयर हेल्थ, ठीक है, reproductive and child care health, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। तो Family planning programme सबसे पहले इंडिया ने शुरू किया था 1951 में, ये आज भी है reproductive and child care health के नाम से। इसके अंतर्गत क्या आना चाहिए, ठीक है, इस Family planning programme में क्या-क्या चीज़ें इंक्लूड होती हैं। तो किसी भी पर्सन, किसी भी पर्सन के लिए जो अपनी फैमिली बढ़ाने जा रहा है, जो रिप्रोडक्शन करने जा रहा है फ्यूचर में, उसके लिए क्या-क्या क्राइटेरिया होना चाहिए इस प्लानिंग प्रोग्राम के अंदर, ठीक है। पहली चीज़ है कि उसके पास knowledge about the reproductive part, मतलब रिप्रोडक्टिव पार्ट के बारे में प्रॉपर नॉलेज होनी चाहिए। सब कुछ आपके बुक में दिया हुआ है, मैं बोल रही हूँ, आप लिख सकते हैं। Proper knowledge about the reproductive part, knowledge about the sex, ठीक है, सेक्स के बारे में नॉलेज होना चाहिए, knowledge about the we can say pregnancy, ठीक है, केयर ऑफ प्रेग्नेंट लेडी, कैसे प्रेग्नेंट लेडी की केयर करनी है, knowledge about the menstrual cycle, ठीक है, knowledge about the post natal care, post natal मतलब चाइल्ड बर्थ के बाद उसकी केयर कैसी करनी, कैसे करनी है, Contraceptive methods के बारे में पता होना चाहिए, STDs के बारे में पता होना चाहिए, ठीक है, मतलब एक सेक्स एजुकेशन जो भी है, मतलब सेक्स एजुकेशन का मतलब ये है कि उसे इन सारी चीज़ों के बारे में प्रॉपर नॉलेज होगी, हर चीज़ के बारे में प्रॉपर नॉलेज होगी, तब ये जो इश्यूज़ आते हैं ना सोसाइटी में वो नहीं होंगे। क्योंकि सोसाइटी में इश्यूज़ क्या हैं, आज भी ढेर सारी जगहों पे ऐसा होता है कि जो Infertility होती है, Infertility का मतलब ये है कि कोई अगर कपल बेबी प्रोड्यूस नहीं कर पा रहा है, दो साल से वो क्या है मैरिड है और बेबी प्रोड्यूस नहीं कर पा रहा है, तमाम कोशिशों के बाद भी नेचुरल तरीके से अगर बेबी नहीं हो रहा है तो उसको हम इनफर्टाइल कहने लग जाते हैं। लेकिन आप देखेंगे कि सोसाइटी में इतने इश्यूज़ हैं इन सब चीज़ों को लेके कि इनफर्टाइल ज़्यादातर मेल ही होते हैं, ठीक है, इनफर्टाइल ज़्यादातर मेल होते हैं। लेकिन होता क्या है भाई, मेल को इनफर्टाइल ना बता के फीमेल पे दोष दिया जाता है और मेल को रिकमेंड किया जाता है आप दूसरी शादी कर लो। पता चला इरेक्टाइल डिसफंक्शन उसे है और इनफर्टाइल फीमेल को बता रहे हैं, ठीक है। तो ढेर सारे ऐसे इश्यूज हैं सोसाइटी में, उनको कम करने के लिए, मतलब जो Reproductive Health है उसको मेंटेन करने के लिए इन सारी चीज़ों के बारे में प्रॉपर नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है, इसीलिए सारी एजुकेशन। तो reproductive health and child care health में ये सारी चीज़ें आती हैं कि उन्हें रिप्रोडक्शन के बारे में नॉलेज होना चाहिए प्रॉपर, जो है आ, क्या कहते हैं, we can say एडोलिसेंस के बारे में, क्योंकि जब मेल, जब जो मेल या फीमेल जो गर्ल हैं या वी कैन से गर्ल और बॉयज़ हैं, उनमें जब एडोलिसेंट होता है, ऑनसेट ऑफ प्यूबर्टी होती है, तो उनमें ढेर सारे चेंजेस आते हैं और वो काफ़ी इमोशनल हो जाते हैं। कुछ लोग समझ नहीं पाते हैं चेंजेस क्या, अगर उनको एजुकेशन के बारे, एजुकेशन की कमी है तो। तो ये सारी चीज़ें reproductive and child care health में इंक्लूड किया गया है कि उन्हें सेक्स के बारे में पता होना चाहिए, रिप्रोडक्टिव पार्ट के बारे में पता होना चाहिए, ठीक है, ट्रांसफॉर्मेशन ड्यूरिंग द एडोलिसेंस, ठीक है, कि एडोलिसेंस के दौरान कौन-कौन से चेंजेस आ रहे हैं, मेंस्ट्रुअल साइकिल के बारे में पता होना चाहिए, उन्हें Contraceptive Methods के बारे में पता होना चाहिए, STDs के बारे में पता होना चाहिए। ये सारी चीज़ें इसके अंतर्गत इंक्लूड की गई हैं। ओके, इसके बाद हम लोग आ जाते हैं Population Explosion के बारे में। अब Population Explosion में जो डेटा आप लोगों को याद रखना है, Population Explosion में जो डेटा आपको याद रखना है वो ये है कि हम वर्ल्ड की और इंडिया की पॉपुलेशन को कंपेयर करेंगे। क्वेश्चन यहाँ से पूछा जा चुका है। तो देखिए यहाँ पे वर्ल्ड की पॉपुलेशन और मैं इंडिया की पॉपुलेशन ले ले रही हूँ। 1900 में, ठीक है, या मैं यहाँ पे ईयर में यहाँ पे लिख दूँ, 1900 में, 1900 के, के आसपास वी कैन से जो वर्ल्ड की पॉपुलेशन थी, ठीक है, जो वर्ल्ड की पॉपुलेशन थी वो थी 2 बिलियंस के आसपास। 2 बिलियंस मतलब 2000 मिलियन के आसपास 1900 में। लेकिन ये 2000 आते आते, 2000 आते आते ये 6 बिलियन हो गई, 6 बिलियंस हो गई। और अभी टू थाउजेंड, नई एनसीईआरटी में 2011 का डेटा दिया हुआ है, ये 7.2 बिलियन के आसपास हुआ, 7.2 बिलियंस के आसपास हो गया, ठीक है। इंडिया की पॉपुलेशन अगर हम बात करें 1947 में, 1947 आज़ादी के दौरान इंडिया की पॉपुलेशन 350 मिलियंस थी, 350 मिलियंस थी। 2000 आते आते तेज़ी से उछाल आया और ये लगभग 1 बिलियन के आसपास हो गया। बाप रे, मतलब वी कैन से 2000 में every sixth person was an Indian. हर छठे व्यक्ति में एक, अ, अ, भारत है। We are proud of us, ठीक है ना, ठीक है। तो अब उसके बाद 2011 में इसकी पॉपुलेशन हो गई थी 1.2 बिलियन के आसपास। अभी रिसेंट डाटा, डेटा नहीं दिया हुआ है, तो ये डेटा आपको याद रखना है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। This data is quite important. अब आप इसको याद रखना, जो हमारी पॉपुलेशन ग्रोथ रेट है, इस हिसाब से हमारी जो पॉपुलेशन ग्रोथ रेट है, ग्रोथ रेट है वो है अप्रॉक्सीमेटली, वन पॉइंट सेवन परसेंट के आसपास या लेस देन टू परसेंट। अभी नई एनसीईआरटी में डेटा मॉडिफाई हुआ है, that is approximately two percent. Two percent का मतलब ये है, टू परसेंट का मतलब ये है कि ट्वेंटी इंडिविजुअल पर थाउजेंड ग्रोथ, ट्वेंटी इंडिविजुअल पर थाउजेंड मतलब एक हज़ार व्यक्ति में जो है बीस व्यक्ति नया बन रहा है, नए की हम कह सकते हैं इसकी ग्रोथ रेट है, है ना। तो ये है, इस हिसाब से, इस हिसाब से तो हमारी पॉपुलेशन थर्टी ईयर्स में क्या हो जाएगी, डबल हो जाएगी, है कि नहीं। तो ये सारी चीज़ें, ये डेटा आपको याद रखना है। और इन्हीं सब चीज़ों को, इन्हीं सब चीज़ों को कम करने के लिए RCH प्रोग्राम आया। क्या आया? RCH, reproductive child care, reproductive and child care health. इसमें ये बोला गया भाई कि देखो इस, इस चीज़ में यहाँ पे रिप्रोडक्टिव चाइल्ड केयर हेल्थ के अंतर्गत क्या बताया गया, कुछ स्लोगन बनाए गए, ठीक है ना, कुछ स्लोगन बनाए गए, कुछ मतलब जो स्मॉलर फैमिली है उसको प्रमोट करने के लिए, स्मॉलर फैमिली को प्रमोट करने के लिए आपने कई स्लोगन सुने होंगे, आ, हम दो हमारे दो, ठीक है ना, मतलब जो वी कैन से कि केवल दो ही बच्चे पैदा करेंगे। और काफ़ी जो डेवलप्ड सिटीज़ वगैरह है ना, वहाँ पे तो वन चाइल्ड नॉर्म की भी जो है वहाँ पे ये भी अडॉप्ट किया जाता है, वन चाइल्ड की मतलब एक ही बच्चा होगा, है ना। तो कुछ स्लो, स्लोगन हो गए। और इसके अलावा दूसरी चीज़ क्या है RCH के अंतर्गत कि इनको सेक्स के बारे में या सेक्स एजुकेशन के बारे में बहुत अच्छे से नॉलेज हो। एक तो हो गया स्मॉलर फैमिली, दूसरा हो गया इनको सेक्स एजुकेशन के बारे में अच्छे से नॉलेज हो, और तीसरी चीज़ ये हो गई कि यूज़ ऑफ contraceptive method. भाई दो तीन चीज़ें तो Contraceptive method, आप Contraceptive methods का यूज़ करिए और उसके बाद जो है तो पॉपुलेशन जो ग्रोथ रेट है वो ऑब्वियसली क्या होगी, कम होगी। तो अब हम लोग देखेंगे what is the contraceptive method. हाँ, Contraceptive methods को पढ़ने से पहले जो कॉन्ट्रासेप्टिव्स होते हैं, एक आइडियल कॉन्ट्रासेप्टिव कैसा होना चाहिए उसके बारे में भी हम लोग जानेंगे। तो ideal contraceptive, ideal contraceptive, ideal contraceptive के क्या-क्या क्राइटेरिया होने चाहिए। पहली चीज़ तो ये है, पहली चीज़ यहाँ से भी एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, आपको नहीं भी आते हैं तो भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अगर यहाँ से क्वेश्चन नहीं भी आता है तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। पहली चीज़ ये है कि यूज़र फ्रेंडली होना चाहिए। यूज़र फ्रेंडली का मतलब भाई ये है कि उसको यूज़ करने में आसानी हो। जैसे कॉन्डोम्स है, अगर वो पता चला वो चुभ रहा है, कोई यूज़ करेगा नहीं, यूज़र फ्रेंडली होना चाहिए। दूसरी चीज़ ये है कॉस्ट इफेक्टिव, ठीक है ना, कॉस्ट इफेक्टिव, इजी अवेलेबल, आराम से इसको जो है आ, मिल जाए, ठीक है, इजी अवेलेबल, ओके।
ईजी अवेलेबल होना चाहिए, ये सारी चीज़ें होनी चाहिए, यूज़र फ्रेंडली होना चाहिए और इफ़ेक्टिव होना चाहिए, ये सारी चीज़ें। अब क्या नहीं होना चाहिए भाई, इसके साइड इफ़ेक्ट नहीं होने चाहिए, कोई इसका साइड इफ़ेक्ट नहीं होना चाहिए। दूसरी चीज़ ये है कि it should not have any effect कि ये जो आपकी जो सेक्सुअल ड्राइव है या फिर जो से, जो सेक्सुअल डिज़ायर है, ठीक है, उसमें कोई इंटरफेयर नहीं करना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें हैं एक आइडियल कॉन्ट्रासेप्टिव के क्राइटेरिया होने चाहिए। अब हम लोग Contraceptive Methods के बारे में पढ़ेंगे, कौन-कौन से कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड हैं उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो चलिए हम लोग कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड के बारे में देखते हैं। Contraceptive methods, अब यहाँ पे हम लोग कई सारे मेथड देखेंगे, एक एक करके मैं डिस्कस करूंगी, उसको समझने की कोशिश करिएगा। तो सबसे पहला मेथड होता है यहाँ पे natural method, ठीक है, natural method. अब हम लोग पहले इसको डिस्कस कर लेते हैं। natural method, या फिर मैं पहले लिख दे रही हूँ ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। natural method के बाद barrier method हो गया, ठीक है, barrier method हो गया, और उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे केमिकल मेथड, केमिकल मेथड, और उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे इंट्रा, या मैं पहले इसको छोड़ दे रही हूँ, इंट्रा यूटेराइन डिवाइड डिवाइसेस, आईयूडी कहेंगे इसको। फिर कुछ आपके ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव्स हो गए, ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव्स हो गए, ठीक है। फिर कुछ आपके इंजेक्-, इंजेक्शन, इंजेक्शन और इम्प्लांट हो गए, इंजेक्शन एंड इम्प्लांट्स हो गए, ठीक है, इंजेक्शन एंड इम्प्लांट्स हो गए। और लास्ट मैं यहीं पे लिख दे रही हूँ सर्जिकल रिमूवल, सर्जिकल रिमूवल। सब कुछ आपकी बुक में दिया हुआ, बस एक एक करके आपको पढ़ना है। Natural, barrier, IUD, oral contraceptive, injection and implant, और लास्ट है सर्जिकल। तो देखिए सब कुछ में यहाँ बैरियर में कुछ हम, अ, क्या करते हैं, अ, अलग से चीज़ें यूज़ करते हैं, जैसे female condom, male condom, okay. इसके अलावा female diaphragm, cervical cap, uh, cervical vault, ये सारी चीज़ें यूज़ करते हैं। आईयूडी में भी हम लोग देखेंगे कॉपर टी वगैरह, मतलब यहाँ पे हम बाहर से कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ यूज़ करते हैं। ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स में गोलियाँ खाते हैं, ठीक है। अनवांटेड प्रेगनेंसी को जो है रोकने के लिए हम क्या करते हैं, ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स में पिल्स लेते हैं। यहाँ पे कुछ केमिकल के इंजेक्शन लगाए जाते हैं, यहाँ पे सर्जिकल रिमूवल किया जाता है, कुछ ना कुछ किया जा रहा है, कुछ ना कुछ चेंज हो रहा है। लेकिन this is the only method, natural method की एक ऐसा मेथड है जहाँ पे हमें बस अपने बॉडी की नॉलेज को यूज़ करना है। यहाँ पे कुछ भी नहीं लेकिन फेलियर के चांस ज़्यादा है, ठीक है ना। फेलियर के चांसेस होते हैं, फेलियर ज़्यादा से ज़्यादा फेलियर क्या होगा, आपके बच्चे होंगे यही ना होगा, लेकिन कोई साइड इफेक्ट नहीं है इसका, कोई साइड इफेक्ट नहीं है। तो natural method में सबसे पहली मेथड है that is the rhythm method. Rhythm method, rhythm method या फिर इसी को हम लोग कहते हैं periodic, periodic abstinence, abstinence, okay, periodic abstinence. इसमें हम लोग, इसमें क्या होता है, एब्स्टिनेंस। यहाँ पे क्या होता है देखिए, क्योंकि आपको पता है कि फीमेल में ओव्यूलेशन 14 डेज के आसपास होता है, मेंस्ट्रुअल साइकिल के बारे में आपको पता है, ओव्यूलेशन 14 डेज के आसपास हो रहा है, लेकिन ऐसा ज़रूरी तो है नहीं, 14 डेज से थर्टीन, थर्टीन डेज पे भी हो सकता है, 15 डेज पे भी हो सकता है। तो मान लीजिए ये 14 डेज है, दिस इज़ द 14, लेकिन हमें डर है कि ये 13 डेज पे भी हो सकता है, 15 डेज पे भी हो सकता है, मतलब दो दिन आगे दो दिन पीछे मान के चलते हो, ओके, 12 डेज पे भी हो सकता है, 16 डेज पे भी हो सकता है। तो ये 14 तो हम मान के चलते हैं, लेकिन दो दिन आगे दो दिन पीछे हम मान के चलेंगे। दूसरी चीज़ ये है कि जो ओवम होता है या जो सेकेंडरी oocyte रिलीज हुआ ओवुलेशन के दौरान, उसकी लाइफ साइकिल को भी हम लोग देखते हैं। उसकी लाइफ साइकिल क्या है, उसकी लाइफ साइकिल क्या है, वहाँ पे वी कैन से वो 24 टू 40 आवर्स जिंदा रहता है, मतलब दो दिन उसकी लाइफ साइकिल भी ले लो तो 12 से अगर हम देखें तो 11 भी सेफ नहीं है और 10 भी सेफ नहीं है, क्योंकि अगर 12 को जो है या भी सॉरी हम क्या कह सकते हैं, सॉरी मैं इधर की बात कर रही हूँ, अगर 14 को ओवुलेशन हुआ तो 15-16 सेफ नहीं है, 16 को ओवुलेशन हुआ तो 17-18 सेफ नहीं है, है ना। तो यहाँ पे 17-18 सेफ नहीं है। तो ऐसा हम मान के चलते हैं, ऐसा हम मान के चलते हैं कि जो 10 टू 18 डेज़ वाला जो ड्यूरेशन है ये काफ़ी, ये फर्टाइल पीरियड कहलाता है। क्या कहलाता है? फर्टाइल पीरियड, फर्टाइल पीरियड कहलाता है। तो अब जो सेफ पीरियड है वो क्या है, ठीक है, यहाँ पे अगर जो फर्टाइल पीरियड है, इसको हम रिदम मेथड भी कहते हैं ना, हाँ फर्टाइल पीरियड है, उसमें इंटरकोर्स अगर नहीं होगा तो वी कैन से कि फर्टिलाइजेशन के चांसेस नहीं होंगे। तो सेफ पीरियड क्या हुआ आपका 18 ऑनवर्ड्स, वी कैन से 19 ऑनवर्ड जो 28 है, ये काफ़ी सेफ पीरियड है, ओके। इसके अलावा आप जो मेंस्ट्रुअल साइकिल होता है वन टू फाइव तो ब्लीडिंग होती है, there is no chance of intercourse, ठीक है। वहाँ पे किसी किसी फीमेल में one to three days, one to five days, five days तक होता है, किसी किसी फीमेल में सेवन डेज, तो वो वो वहाँ पे इंटरकोर्स के चांसेस तो वैसे भी नहीं है। उसके बाद जो है आपका नाइन्थ, जो मान लीजिए सेवन के बाद या फाइव के बाद जो नाइन्थ डे तक है वो सेफ पीरियड है और ये सेफ, तो इधर ये आपके सेफ पीरियड है और ये क्या है, ये फर्टाइल पीरियड होता है। इसमें अगर इंटरकोर्स ना हो तो this is the natural method. तो यहाँ पे जो वी कैन से कि जो फर्टिलाइजेशन है उसके चांसेस कम हो जाएंगे। ओके, दूसरी चीज़ क्या है? दूसरी चीज़ ये है coitus interruptus, coitus interruptus, coitus interruptus या इसी को विड्रॉल मेथड भी कहते हैं, विड्रॉल मेथड भी कहते हैं। अब ये सिंपल है, सिंपल ये है कि ड्यूरिंग इंटरकोर्स या फिर during coitus we can say, जब मेल इजैक्यूलेट होने वाला होता है, मेल का सीमेन इजैक्यूलेट होने वाला होता है, उस टाइम वो अपने पेनिस को फीमेल के वेजाइना से विड्रॉ कर ले, ठीक है ना। जस्ट बिफोर इजैकुलेशन अगर वो अपना पेनिस विड्रॉ कर लेता है तो इजैकुलेशन इनसाइड नहीं होगा, तो फर्टिलाइजेशन नहीं हो पाएगा इसके चांसेस। लेकिन यहाँ पे भी फर्टिलाइजेशन के चांसेस हैं, क्यों? क्योंकि जो प्री इजैकुलेटरी फ्लूइड होता है उसमें भी स्पर्म हो सकते हैं, तो फेलियर के चांसेस, मैंने पहले ही बताया फेलियर के चांसेस, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा फेलियर यही हुआ कि आपके बच्चे होंगे लेकिन कोई साइड इफेक्ट इसका नहीं होगा, ठीक है। तीसरी चीज़ ये है lactational, lactational amenorrhoea, lactational amenorrhoea. Lactational amenorrhoea का मतलब ये है कि जो ब्रेस्ट फीडिंग लेडी होती है, ठीक है, आफ्टर डिलीवरी सिक्स मंथ तक इंटेंशनल इंटेंस ब्रेस्ट फीडिंग करती हैं। छः महीने तक जो है वो बच्चे, ऐसा रिकमेंड भी किया जाता है, एडवाइस भी मिलता है कि आप सिक्स मंथ तक बेबी को फीड कराओ, क्योंकि सिक्स मंथ तक जो बेबी है उसको बाहर से कोई चीज़ें देने से उसको इन्फेक्शन के चांसेस ज़्यादा हैं। तो सिक्स मंथ तक मदर क्या करती है, इंटेंस फीडिंग कराती है, उस टाइम उसकी बॉडी में प्रोलैक्टिन के जो कंसंट्रेशन है काफ़ी ज़्यादा होते हैं। प्रोलैक्टिन अगर ज़्यादा है यहाँ पे, प्रोलैक्टिन ही तो कहते हैं ना, थोड़ा हम्म प्रोलैक्टिन, प्रोलैक्टिन अगर ज़्यादा होता है तो that is the inhibitor of GnH, gonadotropic hormone के ये इनहिबिटर होते हैं। जीएनएच का मतलब एलएच एंड एफएसएच। भाई LH is the main ovulatory hormone, यही नहीं रहेगा तो ओव्यूलेशन नहीं होगा। एफएसएच मतलब वो फॉलिकल को स्टिमुलेट करेगा, ग्राफियन फॉलिकल नहीं बन पाएगा तो ओव्यूलेशन नहीं होगा। तो ये इसके जानी दुश्मन है, ठीक है ना। पीआरएल इज द दुश्मन of LH and FSH. ज़्यादा से ज़्यादा पीआरएल अगर प्रो प्रोलैक्टिन ही तो कहते हैं, हाँ प्रोलैक्टिन ही कहते हैं शायद। प्रोलैक्टिन अगर क्यों, क्योंकि थोड़ा सा ना पता नहीं कैसा लग रहा है, मैं अभी इस वक्त पढ़ा रही हूँ तो तो चलिए खैर ठीक है। फिर भी प्रोलैक्टिन अगर ज़्यादा से ज़्यादा सिक्रेट हो रहा है तो जीएनएच जो है उसको इनहिबिट करता रहेगा, तो ओव्यूलेशन नहीं होगा। इसको हम लोग कहते हैं लैक्टेशनल एमेनोरिया। लैक्टेशनल एमेनोरिया का मतलब ये है during lactation period lack of menstrual cycle, lack of menstrual cycle. तो this is all about the natural method, जहाँ पे कुछ भी नहीं लगना है, बस ये सारी चीज़ें। अब barrier method में देखिए, यहाँ पे कुछ बैरियर यूज़ कर लो, जैसे मेल में है मेल कॉन्डोम्स हो गया, ठीक है ना, मेल कॉन्डोम्स, ठीक है, फीमेल कॉन्डोम्स अगर मैं फीमेल की बात करूँ तो ओके, ये दोनों ये दोनों भाई रीयूजेबल नहीं है, एक बार यूज़ करो उसके बाद इसको रीयूज़ नहीं किया जा सकता। जबकि फीमेल में, जबकि फीमेल, अब देखिए मेल कॉन्डोम्स लेटेक्स का एक शीथ होता है, लेटेक्स का बना होता है, रबड़ की शीथ होती है, और एक पॉपुलर मेल कॉन्डोम है दैट इज़ द निरोध, आपके एनसीईआरटी में दिया है, पूछा जा सकता है, ठीक है। फीमेल में जो बैरियर यूज़ किया जाता है वो क्या है, फीमेल कॉन्डोम, ओके। उसके बाद डायफ्राम, ये सब रबर के या कैप कुछ होते हैं, मैं भी आपको इसके बारे में बताती हूँ। और cervical caps, cervical vault, vault ये एक्चुअली इस तरीके का कैप लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसको फीमेल, अगर सपोज करिए कि this is the female vagina, तो फीमेल वेजाइना और ये क्या है यहाँ से ये सर्विक्स है, तो ये सर्विक्स के पास इसको इंसर्ट कर दिया जाता है और ये जाके सर्विक्स की जो कैनाल होती है सर्वाइकल कैनाल को ढक लेता है, जिसकी वजह से अगर यहाँ पे मान लीजिए सीमेन डिस्चार्ज भी हो रहा है तो ये अंदर ऊपर यूट्रस या फिर we can say fallopian tube तक नहीं जा पाएगा। तो एक चीज़ आपको ये याद रखना है, यहाँ से जो क्वेश्चन आने के चांस, ये तीनों एक ही जैसे होते हैं, मतलब थोड़ा सा इसके स्ट्रक्चर और शेप में डिफरेंस होता है। तो यहाँ पे आ, होता क्या है कि जो कॉन्डोम्स हैं उनको तो दोबारा यूज़ नहीं किया जा सकता, लेकिन जो डायफ्राम, सर्वाइकल कैप और वॉल्ट हैं ये रीयूजेबल है। एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है, इसको ध्यान दीजिएगा। रीयूजेबल मतलब इसको दोबारा से वॉश करके यूज़ किया जा सकता है। So this is all about the we can say barrier method and natural method. अब हम लोग देखते हैं आईयूडी। देखिए आईयूडी का मतलब होता है intra uterine device, intra uterine device, intra uterine devices. इसमें इसमें कई तरीके की डिवाइसेस हैं। एक डिवाइस, सबसे पहली डिवाइस का नाम है नॉन मेडिकेटेड, मतलब यहाँ पे कोई केमिकल वगैरह यूज़ नहीं होता है, नॉन मेडिकेटेड। दूसरा है copper releasing IUD, copper releasing IUDs, ठीक है। और तीसरा है हार्मोनल आईयूडी। एकदम ध्यान से समझना, यहाँ से क्वेश्चन बनने के सबसे ज़्यादा चांसेस होते हैं और बनते भी हैं। यहाँ से क्वेश्चन जो है वो काफ़ी ज़्यादा बनते हैं, इसको आप याद रखना। नॉन मेडिकेटेड आईयूडी में क्या होता है, यहाँ पे कुछ ऐसे एक क्वाइल्ड वायर लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसको हम कहते हैं lips loop, double S shape का होता है। इसको जैसे मान लीजिए ये फीमेल की फेलोपियन ट्यूब है, सॉरी फीमेल का ये जो है आपका यूटरस है, यूटरस की वॉल में जाके इसको क्या कर देते हैं, ऐसे इम्प्लांट कर देते हैं। ये डबल एस जैसा स्ट्रक्चर होता है, इसको यूटरस की वॉल में क्या कर देते हैं, इम्प्लांट कर देते हैं, जिससे जिससे यूटरस क्या करता है, ठीक है। यूट्रस की जो फैगो या हम कह सकते हैं ये यहाँ पे ब्लास्टोसिस्ट को इम्प्लांट करने की कैपेसिटी कम हो जाती है यूट्रस की। तो इसमें नॉन मेडिकेटेड में, नॉन मेडिकेटेड का एग्जांपल है Lippes, Lippes loop, Lippes loop, ठीक है, नॉन मेडिकेटेड का। कॉपर रिलीजिंग आईयूडी में क्या होता है, यहाँ पे जैसे देखिए इसके कुछ एग्जाम्पल हैं, कॉपर टी, कॉपर सेवन और मल्टीलोड, मल्टीलोड 375, मल्टीलोड 375। जैसे देखिए ये है यूटरस है, यूटरस के अंदर कुछ ऐसे कॉपर, मतलब कुछ ऐसे टी शेप का स्ट्रक्चर होता है जिसपे कॉपर की कोटिंग होती है, या फिर सेवन शेप का स्ट्रक्चर होता है जिसपे कॉपर की कोटिंग होती है, और इसको इम्प्लांट कर दिया जाता है, यूट्रस के अंदर डाल दिया जाता है और धीरे धीरे कॉपर रिलीज करते हैं। और होता क्या है, जब स्पर्म अंदर जाता है, सीमेन के द्वारा स्पर्म जब अंदर जाता है तो स्पर्म पे जाके कॉपर बाइंड कर जाते हैं, जिससे स्पर्म की मोटिलिटी कम हो जाती है। तो स्पर्म की मोटिलिटी कम हो जाएगी, जिसकी वजह से स्पर्म वहाँ फैलोपियन ट्यूब तक नहीं पहुँच पाएगा। तो ये हो गया। इसके अलावा यहाँ पे हार्मोनल आईयूडी में कुछ आ, ये सब कुछ इंट्रा यूटेराइन, इंट्रा यूटेराइन डिवाइस मतलब यूट्रस के अंदर डाले जाने वाले डिवाइस है। हार्मोनल आईयूडी में एक है एल एन जी ट्वेंटी, एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है, और प्रोजेस्टासर्ट, प्रोजेस्टासर्ट। देखिए एक्चुअली क्या होता है, ये ऐसे डिवाइसेस होते हैं, ऐसे डिवाइसेस होते हैं जिसमें प्रोजेस्ट्रॉन की कोटिंग होती है, जिसमें प्रोजेस्ट्रॉन की कोटिंग होती है। एल एन जी लीवोनॉर्गेस्ट्रल करके कुछ है, इसमें भी क्या, ये भी कुछ नहीं है, ये प्रोजेस्ट्रॉन का मॉडिफाइड फॉर्म है। तो इसमें प्रोजेस्ट्रॉन की कोटिंग होती है। प्रोजेस्ट्रॉन क्या करता है, प्रोजेस्ट्रॉन अगर ये जाके अगर इसको यूट्रस में डाल दिया गया तो वहाँ पे वो धीरे धीरे प्रोजेस्ट्रॉन रिलीज करेगा, और प्रोजेस्ट्रॉन क्या करेगा, वो आपके यूट्रस में वी कैन से कि जो यूट्रस की फैगोसाइटोसिस है, स्पर्म की फैगोसाइटोसिस को बढ़ा देता है। स्पर्म की फैगो, भाई देखिए फैगोसाइटोसिस तो होना ही है, वहाँ पे होता ही है, तो स्पर्म की फैगोसाइटोसिस बढ़ जाती है। दूसरी चीज़ ये है कि वो सर्विक्स को होस्टाइल बना देता है। मतलब जैसे ये सर्विक्स है, सर्विक्स है तो ये सर्वाइकल कैनाल है, यहाँ पे म्यूकस की प्लग बना देगा, म्यूकस की प्लग बना देगा। तो अगर ये म्यूकस की का प्लग बन गया तो यहाँ से जो स्पर्म जाएगा वो ऊपर नहीं जा पाएगा। तो देखिए आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है जो आईयूडी है तीन तरीके के, नॉन मेडिकेटेड, कॉपर रिलीजिंग और हार्मोनल, ये करते क्या हैं, ये स्पर्म की फैगोसाइटोसिस को बढ़ा देते हैं, स्पर्म की मोटिलिटी को घटा देते हैं, इसके अलावा ये सर्विक्स को होस्टाइल बना देते हैं, म्यूकस प्लगिंग कर देते हैं, वहाँ पे म्यूकस की प्लगिंग हो जाती है जिससे सीमेन से स्पर्म अंदर नहीं जा पाता। तो ये सारे एग्जाम्पल आपको याद होंगे। इसको हम कहते हैं इंट्रा यूटेराइन डिवाइसेस। अब कुछ ओरल पिल्स में हम लोग देख लेते हैं ओरल पिल्स क्या होते हैं। ओरल पिल्स, ओरल पिल्स दो तीन तरीके के हैं, उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। देखिए मैं यहाँ पे एक जो ओरल पिल है उसको हम लोग कहते हैं, एक तो मैं यहाँ पे लिख दे रही हूँ सहेली। सहेली एक इसको इंडिया में डेवलप किया गया है, ठीक है, और इसको इंडिया में डेवलप किया गया है सीडीआरआई लखनऊ में। सीडीआरआई लखनऊ, ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। और ये once in a week pick है, once in a week pill है, once in a week pill, once in a week pill. और इसके बारे में मैं अभी आपको बताऊंगी, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट। सीडीआरआई का फुल फॉर्म है central drug research institute, central drug research institute, ये आपको याद होना चाहिए central drug drug research institute के बारे में। अब हम लोग यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे ओरल पिल्स में, ओरल पिल्स में दो तरीके के मैं ओरल पिल के बारे में आपको बताने जा रही हूँ, वो बहुत ध्यान से आपको समझना है। एक होता है C O C, C O C and दूसरा होता है P O P. C O C का मतलब ये है, अब इसको ध्यान समझेंगे, सी ओ सी का मतलब ये है combined, combined oral contraceptive, contraceptive और पी ओ पी का मतलब है progesterone only, progesterone only pill, progesterone only pill. अब देखिए combined oral contraceptive, combined oral contraceptive में क्या होता है, एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन का कंबाइंड डोज होता है। एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन दोनों को कंबाइंडली दिया जाता है, इन दोनों को मिक्स करके दिया जाता है। जो भी आपकी टैबलेट बनाई जाती है उसमें एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन दोनों का कंपोजिशन होता है, इसको हम लोग कहते हैं कंबाइंड ओरल कंट्रासेप्टिव। और प्रोजेस्ट्रॉन ओनली पिल में केवल प्रोजेस्ट्रॉन होता है। अब कैसे ये इसको रोकेगा भाई, देखिए होता क्या है, जो एस्ट्रोजन है, अब एक चीज़ आप लॉजिकली अगर सोचेंगे तो आपको ये दिमाग में आएगा कि जो एस्ट्रोजन है वो तो भाई हमारी मेंस्ट्रुअल साइकिल को प्रमोट कर रहा है एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन। एस्ट्रोजन मानते हैं अगर हम कि एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन जो हमारी मेंस्ट्रुअल साइकिल को प्रमोट कर रहा है, तो कैसे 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 ये ओव्यूलेशन को बंद कैसे करेंगे, वो चीज़ें समझने के लिए आप ये समझिए, आप ये समझिए कि जो एस्ट्रोजन है, estrogen is the inhibitor of FSH and LH. Estrogen जो होता है वो एफएसएच और एलएच का इनहिबिटर होता है। तो अगर आपकी बॉडी में टाइम बे टाइम अगर एस्ट्रोजन डाल दिया जाएगा तो वो आपकी एफएसएच को इनहिबिट कर देगा, और जब ये एफएसएच को इनहिबिट कर देगा, ठीक है ना, एफएसएच को इनहिबिट कर देगा तो फॉलिकल स्टिमुलेट मतलब फॉलिकल डेवलपमेंट नहीं हो पाएगा। अभी हम लोगों ने मेंस्ट्रुअल साइकिल पढ़ा था, जैसे देखिए मैं एक बार मेंस्ट्रुअल साइकिल यहाँ पे बना दे रही हूँ तो आप ध्यान से समझना। ये है हमारा एफ एस एच और L H, F S H and L H, और ये हमारा ओवरियन में जो फॉलिकल है, है कि नहीं फॉलिकल, ये ग्राफियन फॉलिकल, मैच्योर फॉलिकल, और ये हमारे एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन, और ये यूट्राइन साइकिल। देखिए एक्चुअली क्या होता है कि हमें पता है कि जो एस्ट्रोजन है, एस्ट्रोजन ये कहाँ से रिलीज़ होता है, फॉलिकल से रिलीज़ होता है, फॉलिकल से रिलीज़ होता है ना। और एस्ट्रोजन किसका इनहिबिटर है, फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन का। और क्यों, और ये फॉलिकल बनेगा कब, जब फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन उसको फॉलिक स्टिमुलेट करेगा। तो सिंपल सी बात है, एस्ट्रोजन जो है वो ओव्यूलेशन को स्टॉप कर देता है। और जो प्रोजेस्ट्रॉन है, मैंने अभी अभी आपको बताया कि वो सर्विक्स में म्यूकस प्लग लगा देता है या प्लग का फॉर्मेशन कर देता है, जिसकी वजह से जो वी कैन से स्पर्म है वो ऊपर नहीं जा पाता, यूट्रस में नहीं पहुंच पाता। तो ये सब क्या होता है, इसको 21 डेज तक लेना रहता है। इनकी जो टैबलेट होती है वो 21 डेज की साइकिल होती है इसको लेने के लिए। और जैसे ही मेंस्ट्रुअल साइकिल आपका स्टार्ट होता है, किसी भी लेडी का जैसे ही मेंस्ट्रुअल साइकिल शुरू होता है, पहले पाँच दिन के अंदर से उसको लेना शुरू कर देना चाहिए, ठीक है ना। मेंस्ट्रुअल साइकिल का पहले पाँच दिन के अंदर से उसको लीजिए और 21 डेज तक इसको लेना रहता है। ओके, तो इस तरीके से ओव्यूलेशन जो है वो नहीं हो पाता है। तो ये क्या होता है, इसमें दो तरीके की पिल हैं, कंबाइंड ओरल, ठीक है, कॉन्ट्रासेप्टिव जिसमें एस्ट्रोजन प्रोजेस्ट्रॉन दोनों दिया जाता है, और प्रोजेस्ट्रॉन ओनली पिल में हमने अभी आपको बताया कि ये 21 डेज तक इसको लिया जाता है, ठीक है। सहेली, सहेली के बारे में मैंने अभी आपको बताया कि ये क्या है, non steroidal, non steroidal pill होती है, ठीक है, नॉन स्टेरॉइडल पिल। और इसमें एक केमिकल होता है, एक केमिकल होता है, उस केमिकल का जस्ट मुझे अभी ये नाम नहीं याद आ रहा है, सी से नाम होता है, वो आपके एग्जाम तो में तो नहीं पूछेगा, लेकिन उसका इफेक्ट होता है anti estrogen, anti estrogen, anti estrogen, ठीक है ना। और ये एंटी एस्ट्रोजन क्या करेगा, अगर आपकी बॉडी में एस्ट्रोजन ही नहीं है, ठीक है ना, एस्ट्रोजन अगर आपकी बॉडी में नहीं है तो आपकी जो यूट्रस की जो वॉल है उसकी थिकनिंग नहीं बढ़ पाएगी, उसकी थिकनिंग नहीं बढ़ पाएगी, ठीक है। तो ये जो सहेली है ये once in a week pill है और ये एंटी एस्ट्रोजन है। तो ये सारी चीज़ें ओरल हो गई। अब कुछ इंजेक्ट इंजेक्शन और इम्प्लांट जो है, इंजेक्शन और इम्प्लांट सेम वही चीज़ है। आप थैंक गॉड कि आपको इसको अलग से नहीं पढ़ना है। एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन का कंबाइंड इंजेक्शन दिया जाता है, ठीक है, या एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन को कंबाइंडली इम्प्लांट कर दिया जाता है अपने आपकी बॉडी में कहीं स्किन के नीचे, वो धीरे धीरे एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन रिलीज करते रहते हैं, जिसको हम कहते हैं इंजेक्शन और इम्प्लांट। जो आखिरी मेथड है वह है surgical method.
वो क्या है, surgical method. तो हम अगले मेथड में हम देखेंगे इसको, surgical method. Surgical method में आपको पता है कि मेल में, मेल में क्या होता है, vasectomy हो जाता है, vasectomy, और फीमेल में tubectomy कर देते हैं, tubectomy. अभी पिछले लेक्चर में हमने मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट बना दिया है, याद होगा अच्छे से। vasectomy का मतलब होता है जो वास डिफरेंस है, आपने देखा था, मैंने बताया vas deferens the first duct which ascend in abdominal cavity. तो वास डिफरेंस को कट करके उसको टाई कर दिया जाता है। फीमेल में फेलोपियन ट्यूब को कट, tubectomy, फेलोपियन ट्यूब को कट करके उसको बांध दिया जाता है। तो वास डिफरेंस को अगर ऊपर से कट कर दिया, देखिए ऐसा नहीं कि ऐसे मेल सीमेन प्रोड्यूस नहीं करेंगे, ऐसे मेल, मेरी बात को ध्यान सुनना है, क्योंकि वास डिफरेंस बस स्पर्म लेके जा रही है, बाकी सारी चीज़ें तो उसके बाद सेमाइनल प्लाज्मा, जो स्पर्म और प्लाज्मा दो कंपोनेंट मिलके सीमेन बनाते हैं, तो vas deferens is carrying only sperm which is the ten percent of the semen. तो केवल स्पर्म नहीं जाएगा, बाकी उसका सेमाइनल फ्लूइड रहेगा, ठीक है ना। सो vasectomy और tubectomy हो गया। लेकिन सबसे सबसे बुरी बात यह है कि चलिए इसमें फेलियर का तो चांस ही नहीं, इसमें फेलियर का चांस ही नहीं है, सबसे इफ़ेक्टिव मेथड है। लेकिन सबसे ख़राब बात यह है कि ये रिवर्सिबल, इसकी रिवर्सिबिलिटी काफ़ी पुअर है। इसको दोबारा से अगर कोई सोचता है कि नहीं हम मुझे फिर से बच्चा पैदा करना है, तो इसकी रिवर्सिबिलिटी काफ़ी पुअर होती है, ठीक है ना। तो this is all about, we can say this is all about the contraceptive method. अब हम लोग आगे पढ़ेंगे एम टी पी। एम टी पी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको हम लोग कहते हैं medical termination of pregnancy, medical termination of pregnancy, या फिर आ, या फिर इसको हम कहते हैं induced abortion, induced abortion, induced abortion. अब मान लीजिए इतने मेथड के बाद भी सारा मेथड यूज कर डाला, तब भी प्रेगनेंसी हो गई, ठीक है ना, प्रेगनेंसी हो गई, लेकिन आप प्रेगनेंसी चाहते नहीं हो, तो क्या करा, कराना पड़ता है, एबॉर्शन, ठीक है। एबॉर्शन का मतलब होता है आप जाके, या we can say termination of pregnancy, जिसको इंड्यूस आप अपने मन से उसको अबॉर्ट करवाते हो, इसको हम लोग कहते हैं इंड्यूस्ड अबॉर्शन। अब इसके कितने ज़्यादा जो है एमटीपी इतनी ख़तरनाक प्रोसेस होती है कि जो फीमेल है सबसे इसका इफ़ेक्ट किसको पड़ेगा, सबसे ज़्यादा मेंटली, फिजिकली, ये सब इफ़ेक्ट कहाँ पड़ता है, फीमेल के ऊपर, ठीक है। अगर ये मेल में एमटीपी होता ना, मेल में ऐसी कोई चीज़ होती तो आज तक ये होती ही नहीं, ख़त्म हो चुकी होती, क्योंकि मेल शुरू से ही डोमिनेंट रहा है, वो अपनी समस्याएं कम कर लेता है। मेल में नहीं, ये चीज़ें झेलनी किसको पड़ती है? फीमेल को। MTP medical termination, female के इमोशनल हेल्थ पे, उसके मेंटल हेल्थ पे, उसके फिजिकल हेल्थ पे बहुत ही एडवर्स इफेक्ट पड़ता है। तो 1971 में, 1971 में, 1971 में इसको बहुत अच्छे से समझना क्योंकि ये एग्ज़ाम में क्वेश्चन आया है। 1971 में जो है इसको इंडियन गवर्नमेंट ने या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसको लेगलाइज्ड कर दिया, ठीक है, लेगलाइज्ड इट. ओके, अब हम लोग इसके बारे में समझेंगे। अप्रॉक्सीमेटली एक चीज़ और समझ लेना आप, approximately 40 to 50 millions, 40 to 50 millions जो we can say per year, per year होता है ये अबॉर्शन एक साल में, all over the world, we can say all over the world, पूरी दुनिया में approximately 40 to 50 millions per year, जो कि टोटल प्रेगनेंसी का 20% है। It is 20% of total pregnancy, 20% of total pregnancy. तो अगर हम बात कर लें ट्वेंटी, तो अप्रॉक्सीमेटली 200 मिलियन पर ईयर के आसपास जो है वो क्या होता है, कंसीव होता है प्रेगनेंसी। ओके, कितनी ख़तरनाक चीज़ है और कितनी ज़्यादा है ये। बीस परसेंट, बीस परसेंट जो होता है वो अबॉर्शन होता है हर साल टोटल प्रेगनेंसी का। मतलब 100 प्रेगनेंसी हो रही है तो वहाँ से 20 जो है वो अबॉर्ट करवा दिया जाता है। तो 1971 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसको लीगलाइज्ड कर दिया और उन्होंने कहा, उन्होंने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ये कहा कि जो ठीक है इंड्यूस्ड अबॉर्शन अगर करवाना है तो वहाँ पे केवल फर्स्ट, फर्स्ट ट्राइमेस्टर जो है वो सेफ है, उसके बाद नहीं। First trimester is safer period माना जाता है सबसे, मतलब ये सेफर साइड। फर्स्ट ट्राइमेस्टर का मतलब पहले 3 मंथ तक, 3 मंथ का मतलब 12 वीक्स तक, 12 वीक्स तक। फिर उसके बाद आया MTP amendment act, amendment act, इसके तहत इसमें कुछ सुधार हुआ, ठीक है ना, इसमें कुछ सुधार हुआ। इसके तहत दो चीज़ें आपको याद रखना है। अगर एमटीपी करवानी है, ठीक है ना, अगर अनवांटेड प्रेगनेंसी हो गई, एमटीपी करवाना है तो फर्स्ट ट्राइमेस्टर में, फर्स्ट ट्राइमेस्टर में चलिए आप कोई भी दिक्कत हो, कोई भी दिक्कत हो एमटीपी हो जाएगी। मतलब या तो चाइल्ड में कोई प्रॉब्लम हो या अनवांटेड प्रेगनेंसी हो या मदर बीमार हो या कुछ भी हो, तो फर्स्ट ट्राइमेस्टर में there is no need of any type of verification कि क्या है क्या नहीं है। फर्स्ट ट्राइमेस्टर में सेफ माना जाता है, वहाँ पे एमटीपी हो सकती है, वहाँ पे अबॉर्शन हो सकता है। लेकिन यहाँ पे you need one medical practitioner, ठीक है ना, आपको यहाँ पे एक मेडिकल जो प्रैक्टिशनर हैं उसकी ज़रूरत पड़ने जा रही है। तो फर्स्ट ट्राइमेस्टर में सेफ होता है एंड वन मेडिकल प्रैक्टिशनर की ज़रूरत है, वन मेडिकल प्रैक्टिशनर की राय लेनी होगी, आपको एडवाइस लेना पड़ेगा। लेकिन अगर आप आपसे कोई गलती हो गई, आपने फर्स्ट ट्राइमेस्टर में अबॉर्शन नहीं करवाया है, तो सेकेंड ट्राइमेस्टर में भी अबॉर्शन होगा, हो सकता है। देखिए अमेंडमेंट एक्ट के अंदर आता है, सेकेंड ट्राइमेस्टर में भी अबॉर्शन हो सकता है। यहाँ पे आपको टू मेडिकल प्रैक्टिशनर की एडवाइस लेनी होगी, two medical practitioner, at least two medical practitioner की एडवाइस लेनी होगी। लेकिन एक कि यहाँ पे जो अबॉर्शन है वो केवल दो ही केस में हो सकता है, दो ही केस में हो सकता है। या तो बच्चे में कोई ऐसे क्रोमोसोमल एबनॉर्मेलिटी हो, लाइक डाउन सिंड्रोम हो, और या तो फिर उसमें कोई टर्नर सिंड्रोम हो, लाइनफेल्टर सिंड्रोम, मतलब बच्चे में कोई एबनॉर्मेलिटी हो या तो मदर की जान खतरे में हो, तो दो ही केस में, ठीक है ना, दो ही केस में। इसके अलावा नहीं भाई हमसे अनवांटेड प्रेगनेंसी हो गई, नहीं नहीं, जाओ उसको झेलो, उस बच्चे को लाओ, उसको पालो पोसो, उसको पढ़ाओ, कुछ नहीं है, बस एक दो ही केस में यहाँ पे एम टी पी हो सकता है कि अगर माँ है उसकी, उसको कोई प्रॉब्लम हो सकती है आगे चल के, या तो फिर बच्चे में कोई एबनॉर्मेलिटी हो, उसको कोई क्रोमोसोमल डिसऑर्डर हो। तो this is all about the medical termination of pregnancy. अब हम लोग यहाँ पे सबसे आखिरी चीज़ पढ़ते हैं। अच्छा, दो चीज़ और है, एक है आपका ये Infertility, ठीक है ना। Infertility, Infertility का मतलब मैंने आपको बता दिया कि Infertility तो भाई मेल में भी हो सकता है, फीमेल में भी हो सकता है, मेल में भी हो सकता है, फीमेल में भी हो सकता है। देखिए ये सब चीज़ें आपके लिए बहुत ज़रूरी क्योंकि you are going to be the future of this country, ठीक है। और आपको ये सब चीज़ें पता होनी चाहिए, अच्छे से पता होनी चाहिए। जो जो अत्याचार होते चले आए हैं उनको कम करने के लिए आपको नॉलेज होनी ही चाहिए। Infertility मेल में ही ज़्यादा कॉमन होती है। पहली चीज़ तो एज, ठीक है ना। मेल, देखिए मेल में क्या क्या समस्याएं हो सकती है मैं बता रही हूँ। पहली चीज़ एज बढ़ने के साथ स्पर्म काउंटिंग घटने लगती है, ठीक है। दूसरी चीज़ बहुत ज़्यादा प्रेशर है, बहुत ज़्यादा जो है आप कह सकते हैं कि व्यस्तता है उसकी ज़िंदगी में, तो वहाँ पे इरेक्टाइल डिसफंक्शन के चांसेस भी। इरेक्टाइल डिसफंक्शन का मतलब है कि जो पेनिस है वो एरेक्ट प्रॉपरली नहीं हो पाता, तो अगर पेनिस प्रॉपरली एरेक्ट नहीं हो पाएगा तो इंसेमिनेशन कैसे होगा, ढेर सारी ऐसी प्रॉब्लम है। तो मेल फीमेल में भी दिक्कत आती है। फीमेल में दिक्कत ये हो सकती है कि एज, एज तो सबके साथ है, एज बढ़ने के साथ साथ फर्टिलिटी कम होती है, ठीक है ना। दूसरी चीज़ ये है कि वहाँ पे हम कह सकते हैं कि उसकी जो ओवर, ओवरी में सिस्ट बनना शुरू हो जाता है। तो ढेर सारी चीज़ें हैं। Infertility मेल में भी हो सकता है, फीमेल में भी हो सकता है। Inability to produce the young ones, आफ्टर वी कैन से कि जो आप काफ़ी देर से प्रयास कर रहे हैं, काफ़ी टाइम से प्रयास कर रहे हैं, मैरिड हैं, कंटिन्यूअस आप प्रयास कर रहे हैं, उसके बाद भी चाइल्ड प्रोड्यूस नहीं हो रहा, तो उसको हम Infertility कहते हैं। अब Infertility को जो है क्योर करने के लिए जो टेक्नोलॉजी होती है उसको हम लोग कहते हैं A R T. A R T का मतलब है, सॉरी, ए आर टी का मतलब है assisted reproductive technology. Assisted, assisted का असिस्ट करना उसको, reproductive technology, assisted reproductive technology. इसका मतलब ये है कि यहाँ पे ढेर सारी टेक्निक्स वगैरह यूज़ करके Infertility को क्योर किया जाता है। पहली चीज़, हाँ देखिए यहाँ से भी क्वेश्चन आता है। पहली चीज़ तो आप in vitro Fertilization के बारे में जानते होंगे, test tube baby. Test tube baby में होता क्या है कि मान लीजिए Infertility अगर फीमेल में है, एग प्रोड्यूस नहीं कर पा रही है, तो उसके हस्बैंड का स्पर्म लो और किसी और का एग लो, एक बैंक, स्पर्म बैंक तो इसीलिए बनाए गए हैं ना, ठीक है। और उनको टेस्ट ट्यूब, इन विट्रो, विट्रो का मतलब विट्रियस, विट्रियस मतलब ग्लास, ठीक है ना, उसको टेस्ट ट्यूब में फ्यूज़ कराओ। टेस्ट ट्यूब में फ्यूज़ करने के बाद जब वो जाइगोट बन जाता है, आपको पता है जाइगोट से वन सेल, मतलब जाइगोट वन सेल है, जाइगोट बनने के बाद टू सेल्ड, टू सेल्ड के बाद फोर सेल्ड, फोर सेल के बाद एट सेल। देखिए जब क्लीवेज के बाद ये सेल्स बनती है ना, सेल्स को हम लोग कहते हैं ब्लास्टोमियर। क्या कहते हैं? ब्लास्टोमियर। क्या कहते हैं? ब्लास्टोमियर। तो जो एट सेल वाली स्टेज है, एट सेल ब्लास्टोमियर तक, एट ब्लास्टोमियर की स्टेज है, उसको आप ले जाके, उसको आप ले जाके फीमेल के फेलोपियन ट्यूब में ट्रांसफ़र कर देते हो, ठीक है। अभी मैं इसको आ, सारी चीज़ों को बता रही हूँ। तो देखिए in vitro Fertilization में दो चीज़ है, एक तो हम लोग पढ़ते हैं जिफ्ट और दूसरा हम लोग पढ़ते हैं इंट्रा यूटेराइन ट्रांसफ़र, आईयूटी। बहुत इंपॉर्टेंट है, इन दोनों में डिफरेंस समझने की कोशिश करना। Let me check the time, जल्दी खत्म होने वाला, कोई दिक्कत नहीं है। जिफ्ट और intra uterine technology, intra uterine transfer, intra uterine transfer मैं लिख दे रही हूँ, intra uterine transfer, intra uterine transfer. और जिफ्ट का मतलब होता है, जिफ्ट का मतलब होता है zygotic intra fallopian transfer, intra fallopian transfer, fallopian transfer. इसमें अंतर क्या है, जब आपका जाइगोट यहाँ एट ब्लास्टोमियर स्टेज तक होता है तब इसको आप फेलोपियन ट्यूब में ले जाके जिस जिस भी मदर को बेबी कैरी करना है उसके फेलोपियन ट्यूब में डाल देते हो, फिर वो 16 सेल, फिर 32 सेल, फिर ब्लास्टोसिस्ट बना के इम्प्लांट हो जाता है। क्योंकि 8 सेल अभी वो छोटा है ना, इसको डायरेक्ट यूट्रस में इम्प्लांट तो करोगे नहीं, इसलिए फेलोपियन ट्यूब में यहाँ इसको ट्रांसफर कर देते हो, इसलिए इसको हम कहते हैं zygotic intrafallopian transfer. 8 cell stage तक। 8 सेल के बाद आफ्टर 8 सेल अगर है, आफ्टर 8 सेल तो इससे बड़ी हो गई, मतलब ये लगभग 62 32 सेल, तो ब्लास्टोसिस्ट ऑलरेडी बन जाता है। तो इसको डायरेक्टली आप यूट्रस में इम्प्लांट कर, यूट्रस की लाइनिंग में इम्प्लांट कर देते हो, तो इसको आप कहते हो intra uterine transfer, intra uterine transfer. दोनों में अंतर आपको पता होना चाहिए। तो in vitro Fertilization हो गया। दूसरा ये है गिफ्ट। गिफ्ट को हम लोग कहते हैं गैमेटिक इंट्राफेलोपियन ट्रांसफर। इसको हम क्या कहते हैं, गैमेटिक इंट्राफेलोपियन ट्रांसफर। इसमें देखिए क्या होता है कि मान लीजिए जो फीमेल है वो एग प्रोड्यूस नहीं कर पा रही है, ठीक है, तो उसको क्या करो, उसके फेलोपियन ट्यूब में गैमीट मतलब एग ओवम ले जाके ट्रांसफ़र कर दो, उसके फेलोपियन ट्यूब में ओवम ले जाके ट्रांसफ़र कर दो, और फिर उसका मेल पार्टनर सीमेन एजेकुलेट करेगा तो वहाँ पे फर्टिलाइजेशन नेचुरली हो जाएगा, ठीक है। तीसरी चीज़ ये है, तीसरी चीज़ ये है आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन या फिर intra uterine injection, intra uterine injection या फिर इसको हम लोग और एक नाम दे सकते हैं, हाँ, intracytoplasmic sperm injection, intracytoplasmic sperm injection, intracytoplasmic sperm injection, full form लिख लेना, इंट्रासाइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन। आप क्या करते हैं यहाँ पे एक जो इन, ये डायरेक्टली यहाँ पे क्या करते हैं आप स्पर्म का इंजेक्शन, जो साइटोप्लाज्म है, जो एग का साइटोप्लाज्म है उसमें बाहर इसको, उसमें डायरेक्टली स्पर्म को क्या कर देते हैं, इंजेक्ट कर देते हैं लैब के अंदर, और उसके बाद जब वो जाइगोट बना लेता है तो जाइगोट को फिर आप उस तरीके से किसी भी स्टेज में ले जाके उसको फीमेल के अंदर ट्रांसफ़र कर देते हैं। और लास्ट है, चौथा है आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन। आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन का मतलब ये है कि आर्टिफिशियली मतलब सीमेन बैंक से आपने सीमेन को कलेक्ट किया और उसको डायरेक्टली फीमेल की हम कह सकते हैं यहाँ पे इंट्रा यूटेराइन इंसेमिनेशन कर दिया, फीमेल के यूट्रस के अंदर सीमेन को डाल दिया, ठीक है। आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन, आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन में इसको हम लोग इंट्रा यूटेराइन इंसेमिनेशन भी कहते हैं, इंट्रा यूटेराइन इंसेमिनेशन, ठीक है। तो दीज आर द असिस्टेड, यहाँ से क्वेश्चन आते हैं, इस पे ध्यान दीजिएगा। ये है इंट्रासाइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन, मतलब एग के साइटोप्लाज्म में डायरेक्टली स्पर्म इंजेक्ट कर दिया और यहाँ पे फीमेल की यूटरस में डायरेक्टली इंसेमिनेट करवा दिया आर्टिफिशियली, ठीक है ना, नेचुरली नहीं। तो this is all about the, we can say assisted reproductive technology. अगली जो चीज़ है वो है STD के बारे में, ठीक है। STD sexually transmitted disease, sexually transmitted disease, sexually transmitted disease, इसको हम लोग एक और नाम देते हैं, वीडी भी कहते हैं, वेनरल डिजीज, वेनरल डिजीज, या फिर इसको हम आरटीआई भी कहते हैं, reproductive tract infection, reproductive tract infection. अब देखिए इसमें सबसे सबसे ज़रूरी चीज़ आपको ये समझनी है कि ये कई तरीके के होते हैं। आपके इसमें जो भी है सब आपके रिप्रोडक्टिव पार्ट को अफेक्ट करते हैं। इसमें कई डिसऑर्डर हैं। पहला तो है बैक्टीरियल, ठीक है ना, दूसरा है वायरल और तीसरा है प्रोटोजोअन। बैक्टीरियल, वायरल और प्रोटोजोअन। देर आर थ्री डिसऑर्डर। यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा चुका है पिछले पिछले एग्जाम में। यहाँ पे जो बैक्टीरियल है, पहला तो है आपका गोनोरिया। गोनोरिया एक बैक्टीरियल डिजीज है, STD है, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसऑर्डर। दूसरा है सिफिलिस, ठीक है ना। तीसरा है क्लेमाइडिएसिस, क्लेमाइडिएसिस। अब मैं जो बोल रही हूँ उसको लिखते जाइएगा। ये निसेरिया गोनोराई से होता है, आपको पता है गोनोरिया किससे होता है, निसेरिया गोनोराई, निसेरिया गोनोरी, ठीक है ना, gonorrhoea. Syphilis Treponema pallidum, Treponema pallidum से होता है, ट्रिपो ट्रिपोनिमा पैलिडम, ठीक है। और ये क्लेमाइडियस, क्लेमाइडिस, क्लेमाइडिस ट्रैकोमोनाइसिस से होता है, ठीक है, ट्रैकोमेटिस, ट्रैकोमेटिस, क्लेमाइडिया ट्रैकोमेटिस से होता है। तो these are the bacterial disorder. Viral disorder में सबसे पहली चीज़ तो आप एचआईवी, दूसरी चीज़ आप hepatitis B, hepatitis B, H B से लिख दे रही हूँ, हेपेटाइटिस बी, ठीक है। तीसरी चीज़ है जेनाइटल हर्प, जेनाइटल हर्पीज, सब एच एच से मैं बता रही हूँ, H hepatitis B, H I V, ठीक है, वायरल में है, वी वी आ रहा है यहाँ पे, H I V, hepatitis V B और हर्पीज, ठीक है ना, हर्पीज, ये हर्पीज सिम्प्लेक्स वायरस से होता है, लिख लेना, यहाँ से यहाँ से क्वेश्चन आया था पिछले साल, हर्पीज सिम्प्लेक्स वायरस। और ये H I V V H I या फिर hepatitis B virus, hepatitis B virus से होता है। एच आई वी तो आपको पता ही, एड्स, ठीक है।
एड्स एचआईवी से होता है। और जेनाइटल वार्ट, जेनाइटल वार्ट ये होता है human papilloma, human papilloma virus, human papilloma virus ये सर्वाइकल कैंसर है। ये क्या है? This is the cervical cancer cause करता है, सर्वाइकल कैंसर कॉज करता है। तो जेनाइटल वार्ट। प्रोटोजोन में है ट्राइको, ट्राइकोमोनिएसिस, ट्राइकोमोन, ये सब एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं बच्चों। ट्राइकोमोनिएसिस ट्राइकोमोनास से होता है, ट्राइकोमोनास एक प्रोटोजोआ है। तो these all are the reproductive tract infection जो कॉज करते हैं बैक्टीरिया, प्रोटोजोआ और वायरल। सबके सिम्टम एक होते हैं, सबके सिम्टम क्या होते हैं, एक ही जैसे होते हैं। जैसे आ, कुछ वहाँ पे फ्लूइड बाहर आना और इसके अलावा itching, burning sensation in urination, सबके सिम्टम लगभग एक जैसे होते हैं। फीमेल, फीमेल जनरली क्या रहती है, एसिम्टोमेटिक होती है। फीमेल में सारे सिम्टम शुरू में नज़र नहीं आते और बाद में ये क्या कॉज करते हैं कि फीमेल में अबॉर्शन जैसी समस्या हो जाती है, पीआईडी हो जाता है। फीमेल की बात कर रही हूँ, पीआईडी मतलब पेल्विक इन्फ्लामेटरी डिजीज़, ठीक है ना। और इसके अलावा फीमेल में एक्टोपिक प्रेगनेंसी, एक्टोपिक प्रेगनेंसी का मतलब ये होता है बच्चों कि यूट्रस के अलावा अगर ब्लास्टोसिस्ट कहीं इम्प्लांट हो गया, एम्ब्रियो का इम्प्लांटेशन या वी कैन से जो ब्लास्टुला है, ब्लास्टुला का इम्प्लांटेशन कहाँ होता है, यूट्रस की वॉल में, नॉर्मल प्रेगनेंसी में। लेकिन उसके अलावा अगर कहीं और जगह इम्प्लांट हो गया लाइक फैलोपियन ट्यूब, ठीक है, तो इसको ट्यूबल प्रेगनेंसी या एक्टोपिक प्रेगनेंसी कहते हैं। तो फीमेल में ये सारी समस्याएं हो जाती हैं, ठीक है। तो देखिए जो आरटीएस होता है या आर, ये आरटीआई जो होता है या STD जो होते हैं, वो हालांकि ये तो सारे एज ग्रुप में हो सकता है, लेकिन जो 15 टू 24 वाले जो मेल होते हैं या 15 टू 24 एज ग्रुप वाले जो पर्सन होते हैं उनमें ये बहुत कॉमन होता है। तो इसको कैसे रोका जा सकता है? पहली चीज़ तो ये है कि आप प्रॉपर जो है we can say avoid sex from with unknown partner, multiple partners, ठीक है। दूसरी चीज़ ये है कि आप हमेशा कॉन्ट्रासेप्टिव यूज़ करिए, कॉन्डोम्स यूज़ करिए, ठीक है। तीसरी चीज़ ये है कि मेल और फीमेल पार्टनर को क्वाइटस से पहले और क्वाइटस के बाद में जो अपने प्राइवेट पार्ट्स हैं उनको वॉश करना चाहिए। चौथी चीज़ ये है कि अगर कोई भी डाउट आपको लगता है तो आप इसके अलावा भी अगर कोई डाउट है आपको तो आप अपने डॉक्टर से सलाह लीजिए। तो ये सारी चीज़ें हैं जो आपके ये STD को रोकने में हेल्प करेंगी। तो इस तरीके से ये चैप्टर समाप्त होता है और it is about three A M मेरे ख्याल से, रात के तीन बजने वाले हैं। तो अब आप लोग इसको, मैं इसको सुबह अपलोड करूँगी, अभी बहुत तामझाम करना पड़ता है इसको अपलोड करने में, तो आप बहुत ध्यान से समझना इस चैप्टर को, एक बार ध्यान से पढ़ लीजिएगा, सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी।